सभी को मेरा अभिवादन। आज हम संसाधन एवं विकास पाठ के आखिरी पड़ाव में पहुँच गए हैं, यानी कि भाग तीन में। इस भाग में हम मृदा का वर्गीकरण, मृदा अपरदन के कारण और उपाय, इन सब की चर्चा करेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि मृदा संसाधन होता क्या है। मृदा सबसे महत्वपूर्ण नवीकरण योग्य प्राकृतिक संसाधन है। नवीकरण यानी कि हम इसका बार-बार इस्तेमाल कर सकते हैं। मृदा जो है सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है, पौधों के विकास का माध्यम है जो कि पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीवों का पोषण करती हैं। अब मृदा का निर्माण कैसे होता है, तो ये एक बहुत लंबी प्रक्रिया है और धीमी प्रक्रिया है। कुछ सेंटीमीटर गहरी मृदा बनने में भी लाखों वर्ष लग जाते हैं। और इसके बनने में कौन-कौन से कारक हैं, तो वो हैं तापमान परिवर्तन, पानी का बहाव, पवन, हिम नदी, समय और अपघटन क्रियाएं, यानी कि इन सबसे मिलकर इनका निर्माण होता है। और इसके अलावा कई भौतिक और रासायनिक परिवर्तन भी इसमें योगदान देते हैं। अब चर्चा करते हैं भारत में मिट्टियों के प्रकार और उनके वितरण पर। आप यहाँ मैप के माध्यम से विभिन्न प्रकार की मिट्टियों का कहाँ-कहाँ वितरण किया गया है उसको समझ सकते हैं। जैसे समझते हैं मैप के ऊपरी हिस्से पे ये कौन सी मृदा है, यहाँ पे पर्वत और वन की मृदा। उसके नीचे अगर हम आते हैं तो वो जलोढ़ मृदा है, हमारे उत्तरी भारत में वो फैली हुई है। फिर इसके बाद अलग-अलग हिस्सों में लाल और पीली मिट्टी पाई जाती है, जैसे उड़ीसा, झारखंड, हमारे तमिलनाडु, इन क्षेत्रों में मेन रूप से लाल और पीली मिट्टी पाई जाती है। फिर अगर हम गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की तरफ बढ़ते हैं तो वहाँ पे काली मिट्टी पाई जाती है। फिर कुछ हिस्सों में जैसे तटीय हिस्सों में लेटराइट मिट्टी पाई जाती है और राजस्थान में हमारी मरुस्थली मिट्टी पाई जाती है। तो इस प्रकार हम पूरे मैप के माध्यम से समझ सकते हैं कौन सी मिट्टी कितने क्षेत्र में और कहाँ-कहाँ पे फैली हुई है। सबसे पहले वर्णन करते हैं जलोढ़ मृदा का। काफ़ी महत्वपूर्ण मृदा है, इसको जलोढ़ यानी कि जल की अधिकता के कारण इसको ये नाम जलोढ़ मृदा दिया गया है। इसके अलावा इसको दोमट मृदा के नाम से भी जाना जाता है। संपूर्ण उत्तरी मैदान जलोढ़ मृदा से बना हुआ है और हिमालय की तीन महत्वपूर्ण नदी तंत्रों सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा लाए गए निक्षेपों से ये बनी होती है। और अगर हम ये चर्चा करें कि भारत के कहाँ किन राज्यों में पाई जाती है, तो ये पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात, असम, पूर्वी तटीय मैदानों में ये मृदा पाई जाती है। अब आते हैं इसकी विशेषताओं पर, कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। तो इस मृदा में रेत, सिल्ट और मृत्तिका आदि महत्वपूर्ण जो खनिज हैं वो पाए जाते हैं। फिर ये सबसे उपजाऊ होती है, इसलिए इसके ऊपर गहन खेती की जाती है। पोटास, फास्फोरस और चूना युक्त ये मिट्टी होती है। और इस मिट्टी पे कौन-कौन सी महत्वपूर्ण फसलें उगाई जाती हैं, तो गन्ना, चावल, गेहूं, दलहन फसलें इसके ऊपर उगाई जाती हैं।
आयु के आधार पर जलोढ़ मृदा को दो हिस्सों में बांटते हैं, बांगर और खादर मृदा। आइए अब इन दोनों का अंतर समझते हैं। जो बांगर है उसको पुराना जलोढ़ कहा जाता है और जो खादर है उसको नया जलोढ़ मृदा कहा जाता है। दूसरी बात, इस जो बांगर मृदा है उसमें कंकर ज़्यादा होते हैं, जबकि खादर जो मृदा है उसमें महीन कण पाए जाते हैं। तीसरी बात, जो बांगर भूमि है उसके ऊपर बाढ़ का पानी नहीं पहुंच पाता क्योंकि ये भूमि ऊंची होती है, जबकि जो खादर भूमि है वहाँ पर बाढ़ का पानी पहुंच जाता है, इसलिए इसके ऊपर हर वर्ष नई जो परत है वो बिछती है। बांगर जो भूमि होती है इतनी उपजाऊ नहीं होती है जितनी कि खादर भूमि होती है, और इसका मतलब ये हुआ कि खादर भूमि जो है काफ़ी उपजाऊ होती है। तो इस प्रकार हमने बांगर और खादर मृदा का अंतर समझा। अगली मृदा है काली मृदा। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि इस मृदा का रंग काला होता है। इसके अलावा इसको रेगर मृदा भी कहते हैं। ये मृदा दक्कन पठार क्षेत्र के उत्तर पश्चिमी भागों में पाई जाती है और लावाजनक शैलों से इसका निर्माण होता है। अगर राज्यों की जिक्र करें तो महाराष्ट्र, गुजरात, मालवा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में ये पाई जाती है। अब बढ़ते हैं इसकी विशेषताओं में, तो ये मृदा महीन कणों से बनी होती है, नमी धारण करने की क्षमता होती है, कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटास और चूने जैसे पौष्टिक तत्वों से परिपूर्ण होती है। इसके अलावा गर्म और सूखे मौसम में इस मृदा में गहरी दरारें पड़ जाती हैं और गीली होने पर ये जो मृदा है बहुत चिपचिपी हो जाती है, जिसको जोतना काफ़ी मुश्किल होता है। अगर फसल की बात करें तो इसके ऊपर कपास की खेती सबसे ज़्यादा की जाती है। तो ये था हमारा काली मृदा। अगली मृदा है लाल और पीली मृदा। नाम से ही पता चल रहा है कि मृदा का रंग कैसा है, लाल, पीला और चॉकलेटी कलर हमें इस मृदा का देखने को मिलता है और कम वर्षा वाले क्षेत्रों में ये पाई जाते हैं। अगर राज्यों का जिक्र करें तो उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य गंगा मैदान के दक्षिणी छोर और पश्चिमी घाट के पहाड़ी पद पर ये पाई जाती हैं। और इस मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है तो आग्नेय चट्टानों में लौह धातु के प्रसार के कारण इस मिट्टी का रंग लाल पाया जाता है और जब इसमें पानी मिलाया जाता है तो ये पीली हो जाते हैं। और अगर फसलों का जिक्र करें तो कौन सी फसल उगाई जाती है तो गेहूं, चावल, रागी जैसी फसलें इस मिट्टी पर उगाई जाती हैं। आगे चर्चा करते हैं लेटराइट मृदा की। लेटराइट शब्द ग्रीक भाषा के शब्द लेटर से लिया गया है, जिसका अर्थ है ईंट, यानी कि इस मृदा का रंग कैसा होता है, ईंट जैसा। उच्च तापमान और अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में ये पाई जाती है। और राज्यों का जिक्र करें तो कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट क्षेत्र, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल का कुछ हिस्सा जहाँ पर ये मृदा पाई जाती है। यहाँ पर पर्णपाती और सदाबहार वन मिलते हैं क्योंकि यहाँ पर ह्यूमस की मात्रा अधिक होती है। ज़्यादातर इसमें ह्यूमस कम मिलता है मृदा में, इसलिए खाद और उर्वरक मिलाकर यहाँ पर खेती की जाती है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल में काजू और कई जगह पर केरल, तमिलनाडु में चाय, कॉफ़ी की खेती इस मृदा में की जाती है। बढ़ते हैं मरुस्थली मृदा की ओर। मरुस्थली मृदा का रंग लाल और भूरा होता है और ये मिट्टी रेतीली और लवणीय होती है। लवणीय तो इतना नमक इसमें होता है कि कई झीलों का पानी वाष्पित करके उससे खाने योग्य नमक बनाया जाता है। ये मिट्टी मुख्य तौर से राजस्थान और आसपास के छोटा हरियाणा, गुजरात में पाई जाती है। उस तापमान के कारण ह्यूमस और नमी की कमी इस मृदा में पाई जाती है और इस मृदा को सिंचाई से खेती योग्य बनाया जा सकता है। और किन फसलों की खेती की जाती है तो मोटे अनाज यानी कि ज्वार, बाजरा, रागी, तिलहन जैसी फसलें इस मिट्टी में उगाई जाती हैं। आखिरी मृदा है वन मृदा। इसको हम पहाड़ी और पर्वतीय मृदा भी कहते हैं क्योंकि ये पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती हैं जहाँ पर वर्षावन उपलब्ध होते हैं। अगर राज्यों का वर्णन करें तो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में ये पाई जाती हैं। इस मृदा के गठन में पर्वतीय पर्यावरण के अनुसार बदलाव आते रहते हैं क्योंकि नदी घाटियों में इसमें दोमट और सिल्टदार मिट्टी होती है जिसके कारण काफ़ी उपजाऊ ये होती हैं, जबकि ऊपरी ढालों की तरफ जाएं तो गहरे मोटे कण होते हैं जिसके कारण ये कम उपजाऊ होती हैं और ये ह्यूमस रहित भी मिट्टी होती है। अगर फसलों का वर्णन करें तो अलग-अलग, जैसे कि जो नदी घाटियों का क्षेत्र है वहाँ पर चावल, जहाँ पे ढाल ढलाव है वहाँ पर चाय और फल आदि उगाए जाते हैं और आलू हर जगह पे यहाँ पर उगाया जाता है। वर्गीकरण के बाद अब बढ़ते हैं मृदा अपरदन की ओर। पहले अर्थ समझते हैं। मृदा के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। सरल शब्दों में समझें, भूमि की ऊपरी उपजाऊ सतह का वायु या पानी के साथ बह जाना मृदा अपरदन कहलाता है, जिसके पीछे काफ़ी कारण हैं। पहला कारण है वनों का काटा जाना, यानी कि पेड़ों को काटते हैं। पेड़ क्या है कि जड़ों के माध्यम से मिट्टी को जकड़े रहते हैं और अगर पेड़ों को काटा जाएगा तो वो जकड़ खत्म हो जाती है और मृदा अपरदन होता है। दूसरा है भूमि का तेज ढलाव, कि जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पर तेज बहाव पानी का आता है तो नालीदार के रूप में, यानी नाली बन के जो उपजाऊ भूमि है वो बह जाती है। तीसरा है पशुचारण, कि पशुओं के माध्यम से भी मृदा अपरदन होता है। जहाँ पे पशु चरते हैं वहाँ पे अपने खुरों के माध्यम से वो ऊपरी परत को उखाड़ देते हैं और जब तेज पानी का बहाव आता है तो वो उखड़ी हुई परत बह जाती है। चौथा है तेज वायु, कि तेज चलती हुई पवन वनस्पति के अभाव में पृथ्वी की ऊपरी सतह को कमज़ोर बना देती है, इससे भी भूमि का कटाव होता है। पांचवा पॉइंट है खनन, कि जो इतनी बड़ी मात्रा में खनिजों का दहन किया जा रहा है उससे भी पृथ्वी का जो मृदा अपरदन है वो बढ़ता जा रहा है। छठा है कृषि का अवैज्ञानिक तरीका, यानी कि एक समानांतर खेती की जाए और वहीं हम हल को उल्टी दिशा में चलाकर उसका प्रयोग करते हैं, इसके कारण भी कृषि का जो अवैज्ञानिक तरीके अपनाए जा रहे हैं उससे भी मृदा का अपरदन बढ़ता जा रहा है। अगर इसी प्रकार मृदा अपरदन होता रहा तो हमें भविष्य में काफ़ी समस्याओं का सामना कर सकता है, क्योंकि जो भूमि की उपजाऊ परत है वो अगर कमज़ोर हो जाएगी तो हमारे सामने समस्याएं पैदा हो सकती हैं। तो अब ज़रूरी है कि मृदा अपरदन रोकने के उपाय किया जाए, यानी कि मृदा संरक्षण किया जाए। और वो कैसे किया जाएगा? तो पहला है पेड़ और घास लगाकर। वन लगाकर मृदा अपरदन को रोका जा सकता है, घास लगाने से भी मृदा अपरदन कम हो जाता है। दूसरा पॉइंट है सीढ़ीदार खेती करके। हमने कारण बताया था कि तेज बहाव के कारण मृदा अपरदन होता है, तो उसको कैसे रोका जाए? सीढ़ी बनाकर उस बहाव को कम किया जा सकता है। तीसरा है रक्षक मेखला। मरुस्थलीय भागों में वृक्षों को कतार में लगाकर रक्षक मेखला बनाए जाते हैं, जिसके द्वारा पवन द्वारा जो अपरदन होता है उसको रोका जा सकता है। चौथा पॉइंट है नदियों के किनारे पेड़ पौधे लगाना। पेड़ पौधे पानी के बहाव को कम करते हैं और मृदा के कणों को आपस में जोड़े रखते हैं, इसलिए नदियों के किनारे पेड़ पौधे लगाकर मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। फिर है नियोजित चराई। हमने कारण बताया था पशुचारण, तो यहाँ पर अगर हम नियोजित चराई करेंगे, यानी कि कुछ एक क्षेत्र को छोड़ेंगे जहाँ पर चराई की जा सके, तो वहाँ भी हमारे मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। अगला पॉइंट है आपका समोच्च रेखीय जुताई, यानी कि ढाल वाली भूमि पर समोच्च रेखाओं के समानांतर हल चलाने से भी जो जल का बहाव है उसको हम कम कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम इन नियमों को अपनाकर, उपाय को अपनाकर मृदा संरक्षण कर सकते हैं। और इसी के साथ हमारे पाठ का यहीं पर समापन होता है। कुछ प्रश्नावली के आपको सवाल दिए गए हैं, उनको आपको करना है और धन्यवाद।